हिल्लो इवेबन आज हम मेथ मेचिक पठेंगी स्टान्डर्ड फर्स्ट चेप्टर सेवन मेजर्मेंट चेल्रन प्रिवियर स्वीडियो में थिकर थीनर एंड थिकेस्ट थीनेस्ट प्रूपेक लण किया था आज आगे लण करेंगी हेवियर एंड लाइटर हेवियर मींज फारी, लाइटर मींज हल्का देखो चेल्रन यहाँ पे बेलेंस में टू वेजेटेबल लखे हुए है यहाँ पर है पंकिन, तो यहाँ पर है टोमेटो देखो पंकिन है वो टोमेटो से हेवियर है यानि कि इसका वेट है वो ज्यादा है और टोमेटो का वेट है वो pumpkin के वेट से कम है इसलिए ये lighter कहलाएगा यहाँ पर heavier यहाँ पर lighter वेशे ही यहाँ पर और एक example दिया है elephant and ant elephant का वेट है वो ant के वेट से इसलिए elephant है है वो heavier and ant है वो lighter चल्ड़न आपको एक ही बात याद रखना है heavier यानि की भारी lighter यानि की अलका tick the lighter क्या करना है tick mark करना है यहाँ पर जो things लिए है उसमें comparison करकर जो thing है वो lighter है वहाँ पर यहाँ पर short और यह लोक यह दोनों में से lighter कोंसा होगा यह short है वो यह लोक से अलका होगा इसलिए यहाँ पर light करेंगे next यहाँ पर two cylinder दिये है small cylinder है वो यह big cylinder है दोनों में से lighter cylinder कोंसा होगा यह small cylinder है वो वहाँ पर tick करेंगे next tick the heavier यानि कि जो भारी है उसपर tick करना है kite दिया है और spinning roll दिया है अब kite है वो अलका होगा वो यह जो kite के लिए thread चाहिए वो spinning roll दिया है उसमें हम tick करेंगे वो उससे heavy होगा next यहाँ पर है blue whale और small fish यह दोनों में से किसका weight ज्यादा होगा यह blue whale का weight ज्यादा होगा इसलिए यहाँ पर हम tick करेंगे next heaviest and lightest heaviest means सबसे भारी और lightest means सबसे हलका children यहाँ पर more than two things की comparison करेंगे और check करेंगे कुन सा thing है वो heaviest है और कुन सा thing है वो lightest है children यहाँ पर example दिया है printing mistake हुआ था यहाँ पर बीच में print नहीं आई थी इसलिए इससे छोटा और इससे बड़ा है वो object है वो ड्रो कर सकते हैं देखो यह तीनों मेसेज सबसे भारी यह है इसलिए heaviest और सबसे हलका यह दिखाई दे रहा है इसलिए यह lightest next tick the heaviest यहाँ पर देखो tank दिया है thread rule दिया है और यह color लगाने के लिए जो bucket का यूज होता है वो color bucket दिया है यह तीनों मेसे सबसे heavy यानि की सबसे भारी कुंसी है think होगा यह tank होगा इसलिए यहाँ पर tick करेंगे next tick the lightest चल्ड़र यहाँ पर three things दी है उसमेसे जो भी thing सबसे हलका है उसमें tick करना है hammer, hook self and frock यह तीनों मेंसे किसका weight है वो light होगा यानि किसका weight है वो कम होगा होगा frock का इसलिए हूँ यहाँ पर tick करेंगे next tick the heaviest यहाँ पर three things दी है उसमेसे चूपी things भारी है वहाँ पर tick करना है thermos, bottle and bucket यह तीनों मेंसे किसका weight जयादा होगा कौन सा थींग है वो भारी होगा bucket इसलिए यहाँ पर tick करेंगे children heaviest means सबसे भारी lightest means सबसे हलका thank you करेंगे दिल्सक्षण देज़ होगा लुधा जाज देक उसमाइं मुदा परता झाल झाल